पूर्णया में आयूजित बिहार जूनियर होकी टूर्णामेंट के महिला वर्ग की शुरुवात अस्थाने जिला स्कूल मैदान में हुई अस्थाने विधायक ने इस मुकाबले का उधगाटन किया बालिका वर्ग में उधगाटन मुकाबला भागलपूर और खगर्या के बीच खेला गया इस मुकाबले में खगर्या ने भागलपूर को 3 सुनिय से मात देकर विजय की शुरुवात की खगर्या के तरफ से केके रानी, नवनीत कौर और नेहा परवीन ने एके गोल मारे सामने होंगी खगडिया इकादस बनाम भागलपूर इकादस की टीम इस वक्त हम भागलपूर के टीम के खिलारियों के साथ खड़े हैं जिनके लिए 70 मिनट काफी एहम हुद गाटे मुकाबले में उनके कप्तान से बातचीत करना चाहेंगे इस टॉर्णामेंट की खासियत के यह थी कप्तान भागलपूर की जो बता रहे थी कि जो भी अच्छा खेलेगा उनका इस तरह से चैन होता है आज यह राज इस तरह पर टीम खेलने भागलपूर की तरफ से आई यह कुछ और खेलारी हैं हम उनसे बात जीत करना चाहेंगे कि इसके बाद इस जितना है ओर जीतना है वह सकता है जो आपने चक्ड़ेंडिया में देखा हो इन में से ही वह कोई हो जो अगले चक्ड़ेंदिया की खिलारी हो सकती है कुछ और लोग हम उनसे बात चीत करना चाहेंगे कि इस तरह के टॉर्णामेंट आप लोग आमोमन खेलते होगे तो इस आप लोग नहीं जीते हैं फिलाल तो वी पांच अभी तक हम लोग जीते हैं फांच टोर्णामेंट जीतके ये लोग फिलाल महिलाओं में अपने दवदवा बनाये हैं इन राजेस्टरी खिलाडियों में से एक ऐसी भी खिलाडी हैं जिन्होंने राश्चास्तर पर खेला है बिहार को रिप्रेजेंट किया है निशित रूप से एक जूनियर स्टेक में अगर कोई अपना दबदबा बनाता है तो निशित रूप से एक बड़ा चीज है इसमें हमारे साथ स्वाती महजूद है हम इन से जानकारी लेना चाहते हैं इस टॉर्णामेंट के बाद आपके सा बिहार की वो खिलाडी जो खुद को गौरवान भी महसूस करती है इस टॉर्णाम इनको जितने के बाद और इनका मानना है जैसा कॉन्फिटेंस आप लोगोंने देखा इन बच्चों का निश्यत रूप से कल्प के होने वाली ओलम्पियान या फिर विश्व चैंपियंशि हम काम ना करते हैं जैन न्यूस के तरफ से बाकि और भी दूसरी टीम में हम उनसे भी बातचीत करेंगे और जानने की कुशिस करेंगे कि जूनियर होके टॉर्णामेंट के बाद इनका भविस्तिक कैसा होगा अब हम पहुंच चुके हैं खगडिया के खेमे में यह वो टीम करेंगे के टॉर्णामेंट में आपने कितनी बार दावड़ारी वेश्क कैपने अगले हैं इस तरह क्या हैं यह कंसे ने कंसेLY होगा मिलता निश्टनेल लेबल पर ग्रॉण farming क मैंने के बाद किशे बिलकुल टकनीक में बदलाओवाता है इन Сट फिंगे आसप क्रेम खेलते या फिर राजिस्तर खेलते हैं तो वहां का ग्राउंड बिल्कुल अलग होता है वहां पे खिलाडियों को काफी कुछ मिल रहा होता है अब देख सकते हैं सभी बच्चों के हाथ में होके स्टीग और यह बताता है कि आने वाला 70 मिनट साय दिन का ही होगा क्योंकि कभीर खान ऐसा कहा करते थे इस सिनमा में कुछ और लोग हैं जो यह बताएं इस टॉर्णामेंट को जीतने के बाद आपका भविश्य कैसा होगा तो आगे जाकर यह और खेलना चाहेंगे बादची हैं यह आपका पहला टॉर्णामेंट है नहीं दो-तीन खेल चुके हैं आपका परफॉर्मेंस कैसा र बिल्कुल आप ये देख सकते कि कम उम्र के बच्चे जूनियर होकी टॉर्णामेंट यहाँ पर चल रहा है उस टॉर्णामेंट में अगर छोटे छोटे बच्चे अपना दबदबा बनाते हैं तो निशित रूप से भारत जिस चीज के लिए जाना जाता है होकी में जो उनका दबदबा शुरू से रहा है चाहे हो ओलंपिक हो चाहे वर्ल्ड कप हो ऐसे ही बचे हैं जो आगे बढ़कर ओलंपियन या फिर विश्व चैंपियन बनते हैं इन दोनों टीमों के अलावा हमारी निगाहें इस पूरे टॉर्णामेंट पर रहेंगी फिलहाल उत घाटन मु